आज हम बॉन के premium milk pav bread use करके schezwan cheese pav बना रहे हैं। पैन में ऑयल डालकर अनियंस, कैप्सिकम, टमाटोज़ और कॉर्न्स डालें और इसे अब हम एक मिनट के लिए सौते कर लेंगे। शेजवान चटनी डालें, मिक्स कर लें अच्छे से। अब इसमें ऑलिव्स और इटालियन सीजनिंग डालें, मिक्स करें, स्टफिंग बिल्कुल तैयार है। ये बॉन के milk pav bread हैं। देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अब इसको तोड़ लें सेंटर से। एक एक पीस को जब हम अलग कर लेंगे तो इसको नाइफ से इसके बीच में हम कैविटी बनाएँगे। आराम से इसकी कैविटी बनाएँ ताकि साइड से प्रॉपरली हाफ हाफ इंच ये छूट सके और इसको आराम आराम से हॉलो करते रहें। और इसके जो ब्रेड्स आप निकालेंगे वो ध्यान रखिए, उसको डिस्कार्ड मत करिए, उसके आप ब्रेड क्रम्स बना के आप रख सकते हैं। जो हमने ये कैविटी बनाई थी, इसमें सबसे पहले नीचे बटर लगा लें अच्छे से। उसके बाद इसके बीच में अब हम स्टफिंग डालेंगे। तीन से चार चम्मच आराम से इसमें स्टफिंग आ जाएगी। थोड़ा थोड़ा इसको प्रेस करें और दबा दें ताकि चीज़ के लिए प्रॉपरली इसमें जगह बन सके और आप जब खाएँ तो इसमें पूरी स्टफिंग आपके मुँह में आ सके। उसको अच्छे से प्रेस कर लें। अब हम इसमें चीज़ डालेंगे। चीज़ को भी थोड़ा थोड़ा प्रेस कर लें ताकि वो अंदर तक चीज़ अच्छे से मेल्ट होकर अच्छा इफ़ेक्ट आ सके उसमें। अब हम इस तरीके से सारे बंस को अब हम रेडी कर लेंगे। सारे बंस हमने स्टफ़ कर लिए हैं। इसे अब हम बेकिंग ट्रे में रखेंगे। मैं इसमें ऑयल नहीं लगा रही हूँ। आप चाहें तो हल्का सा ऑयल या बटर लगा सकते हैं। अब इसे आप अवन में रखिए। 140 डिग्रीज पर इसे आप 5 टू 7 मिनट्स के लिए रखिए या चीज़ मेल्ट होने तक इसे आप बेक कर लें अच्छे से। हमारे पाव बिल्कुल बेक हो चुके हैं। इसे मैं आप काट कर दिखाऊँगी कि इसमें स्टफिंग सारे ही पाव में है और चीज़ भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुका है। हमारा Bonn milk pav bread से बने schezwan cheese pav बिल्कुल तैयार है। आप इसे किसी मनपसंद डिप के साथ सर्व कर सकते हैं।